नमस्ते किसान साथियों, स्वागत है आपका apple farming Maharashtra YouTube channel में। और आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही रेयर फ्रूट के बारे में, जिसका हमने इस साल भी प्लांटेशन किया है। किसान साथियों, ये जो पौधा आप देख रहे हैं, ये पौधा परसिमन का है, जो फुयो वैरायटी का पौधा है ये। और इसे हमने अभी पंद्रह दिन पहले ही प्लांटेशन किया था और पंद्रह दिन के बाद में ही इसमें अभी देखिए इस तरह से ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है। मैंने पिछले वर्ष में भी आपको बताया था कि परसिमन का फल कैसा होता है कुछ वीडियो में, लेकिन मैंने और इसके प्लांट मंगवाए और और लगाए, क्योंकि इसमें दूसरे साल से ही फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाती है और यह फ्रूट जो है खाने में बहुत ही अच्छा होता है, मीठा होता है, स्वीट होता है और इसके हेल्थ बेनिफिट भी बहुत ज़्यादा होते हैं। और ये बहुत रेयर होने के कारण छोटे-छोटे मार्केट में अवेलेबल नहीं हो पाता है, इसलिए मैंने इसके और पौधे मंगवाए हैं। और बाकी के पौधों की भी ग्रोथ मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, मैंने बीच में के कुछ मैंगो प्लांट लगाए हैं। और ये देखिए, मेरा ये जो है एक साल पुराना परसिमन है। ये देखिए, इस पे मैंने ग्राफ्ट किया था पिछले वर्ष में और ये इसी साल का लगाया हुआ प्लांट है। ये देखिए, और ये भी इस, इस साल का ही लगाया हुआ प्लांट है परसिमन का। इसमें देखिए कितनी अच्छी से ग्रोथ आ चुकी है और ये कितना बेस्ट ये, ये कितना, ये देखिए कितने अच्छे से ग्रोथ ली है इस पौधे ने। सभी ये देखिए, ये भी परसिमन का ही है। और ये जो है, ये देखिए, ये बड़ा पौधा है जो हमने एक साल पहले, एक से डेढ़ साल पहले प्लांटेशन किया था और पिछले वर्ष इसी प्लांट ने हमें कुछ फ्रूट भी दिए थे। तो इसमें अभी देखिए मार्च में जो है इन पौधों में ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है और अभी जैसे जैसे ग्रोथ स्टार्ट होगी इन परसिमन के प्लांट में, कुछ में ग्रोथ आई है, कुछ में अभी आनी बाकी है। देखिए इस प्लांट में भी अभी ग्रोथ नहीं ली है। ये देखिए, ये भी परसिमन का प्लांट है। किसान साथियों, आपको भी अगर परसिमन का प्लांट लगाना है, परसिमन फार्मिंग करना है तो बहुत बढ़िया फ्रूट है और आ, हर फार्मर्स ने इसे कमर्शियली ना हो तो घर के लिए तो सही लगाना चाहिए। ये देखिए, ये भी एक डेढ़ साल पुराना प्लांट है और इसके ये देखिए स्ट्रेंथ कितनी मोटी हो चुकी है, ये देखिए। और अभी इस साल भी ये प्लांट जो है फ्रूटिंग देगा। पिछले वर्ष में भी इन पौधों ने हमें दो दो फ्रूट जो है हमने इस पे लिए थे। पौधे छोटे होने के कारण जितने फ्रूट हम कम लेंगे उतना बेहतर रहेगा। एक या दो फ्रूट लिया तो चल जाता है, क्योंकि पौधा थोड़ा वीक नहीं होना चाहिए इस पे अगर हम फ्रूटिंग लेते हैं तो। तो किसान साथियों, आपको भी अगर परसिमन की फ़ार्मिंग करनी है तो आप अवश्य कर सकते हैं। hot climate में हो जाती है, कहीं कहीं भी हो जाते हैं ये परसिमन का प्लांट। और इसमें और एक अच्छी बात यह है कि इसे ज़्यादा पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड के स्प्रे लेने नहीं पड़ते। जैसे आप वर्मी कंपोस्ट हो गया, जैविक खाद हो गया, अगर यही डालते हैं तो भी चल जाता है। स्प्रे की कोई ज़रूरत ही नहीं होती है इस पौधे में। तो ये एक अच्छी फ़ार्मिंग की जा सकती है अगर आप कमर्शियली भी कर सके तो। तो किसान साथियों, आपको इसके पौधे अगर चाहिए तो आप बुकिंग करा सकते हैं। अक्टूबर नवंबर से आपको इसके बुकिंग करवा देनी चाहिए और आपको जनवरी में, दिसंबर जनवरी में इसके पौधे आपको मिल जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।